आज यानि सोमबार को पूरा देश शोक में डूबा हुआ है गोवा के मुखे मंत्री और पूरु रक्षा मंत्री रहे मनोहर पारिकर का रविवारात निदन हो गया पारिकर एडवांश्ट पैक्रियोटिक कैंसर से ग्रस्त थे उनका फरवरी से इलाज चल रहा था मनोहर परिकर का आज अंतिम संस्कार किया जाएगा फिलहाल बिजेपी कार्याले में उनके पार्थिव शरीर को रखा गया है जहां राजनीती से जुड़े लोग और उनको चहने वालों के अंतिम दर्शन के लिए पहुच रहे है आज भारत सरकार ने देश में राष्टरी शोक का एलान किया है चार बार गोवा की मुख्य मंत्री रहे मनोहर परिकर IIT पास करने वाले पहले राजनेता रहे परिकर 1988 में IIT में ग्रेजवे डिगरी हासिल की 1914 में में गोवा की 55 सीट से लड़ा पहला वितानसबा चुनाओ 14 मार्च 2017 को पारिकर चोथी बार बने मुख्य मंत्री 2014 में मनोहर पारिकर बने देश के रक्षा मंत्री मनोहर परिकर के व्यक्तित की बात करे तो वे एकदम साधरन तरीके से रहा करते थे मुख्य मंत्री बनने के बाद या फिर रक्षा मंत्री बनने के बाद भी परिकर के रहन सेन में कोई फर्क नहीं आया वे हमीशा साधरन पैनावे में ही नजर आते थे और वे राज्ये की विधानसबा खुद इसकूर्टा चला का जाया करते थे मनोहर परिकर का राजिनतिक जीवन बड़ी सादगी से भरा रहा वे चार बार गोवा के सीम रहे मनोहर परिकर 2000-2005 तक और 2012-2014 तक गोवा की मुख्यमंतिर रहे साथ ही वे एक बिजनिस सलाकार समिति के सदेश से भी रह चुके है 2014 में उन्होंने मुख्यमंतिर पति से स्दिफा देकर भारती जनता पार्टी की मोधी सरकार में रक्षा मंतरी का पदभार समभाला वे पहले ऐसे भारती मुख्यमंतिर रहे जिन्होंने IIT में सनात्य किया हुआ है मनोहर परिकर का जन्म मापुसा गाउस में साल 1955 में हुआ था वही से उन्होंने अपनी शिक्ष्या हासिल की अपनी स्कूल पूरी करने के बाद मनोहर परिकर मुंबई में भारती प्रोग्योगी की संस्थान में दाखिला लेने चले गए और यहां से उन्होंने अपनी इंजिनेरिंग की पड़ाई पूरी की बात करें मनोहर परिकर के राजिनितिक सफर की तो वे स्कूल के दिनों से ही राष्ट्रे सयसेवक संग से जुड़ गए थे उन्होंने अपनी पड़ाई के साथी आरेसेस की युवा शाखा के लिए काम करना शुरू कर दिया था इंजिनियरिंग की पड़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने आरेसेस को अपनी सेवा देना शुरू कर दिया था जिसके बाद उन्हें बिजेपी में शामिल होने का मुका मिला उन्हें बिजेपी पार्टी की तरफ से पहली बाद चुनाव लड़ने का मुका मिला BJP ने परिकर को साल 1994 में में गोवा की पंधी सीट से विदानसवा चुना लड़ने के लिए टिकेट दिया इस चुनाव में परिकर को जीत मिली थी लेकिन BJP कुछ खास नहीं कर पए आपको बता दे परिकर ने गोवा की विदानसभा में विपक शिनेता की भूमिका भी निभाई हुई है साल 2000 गोवा में हुए विदानसभा चुनाओं में बिजेपी पार्टी को लोगों का साथ मिला और बिजेपी ने गोवा से राज्जी के बतोर मुख्यमंतरी के तोर परिकर को चुना 2014 में हुए लोगसभा चुनाओं में बिजेपी पार्टी को जीत मिली और बिजेपी केंदर में अपनी पार्टी बनाने में कामियाब रही वही जब देश के रक्ष्यमंतरी को चुनने की बारी आई तो बिजेपी के पहली पसंद परिकर बने और उन्हें देश का रक्ष्यमंतरी बना दिया गया देश का रक्ष्यमंतरी बनने के लिए उन्हें मुख्यमंतरी पत छोड़ना पड़ा और उनकी जगे लक्षमीकांद को राज्य का मुख्यमंतर बनाया गया वही 24 अक्टूबर को परिकर ने बतोर गोवा का मुख्यमंतर बन अपना कारी शुरू कर दिया हाला कि इस विच परिकर की पतिनी को कैंशर हो गया था और वे उनके मुख्य मंतिर बननी के एक साल बाद इस दुनिया को अलविदा कह गई साल 2017 में गोवा में हुए विधान सुबा चुनाओं में बिजेपी को जीत मिली वही गोवा के विधायकों ने अपने राज्जी के लिए परीकर को मुख्य मंतिर बनाने का पस्ताव रखा जिसके चलते परीकर को अपना रक्षय मंतिर पद छोड़ना पड़ा और वो गोवा के मुख्य मंतिर पद को संभालने गोवा बापस आ गए पारिकर ने अपने अंतिम दिनों में भी जनता का साथ नहीं छोड़ा उन्होंने तबियत खराब होने के बाद भी बतोर मुख्य मंतिर का फर जदा करते हुए राज्य का बजट पेश किया उनकी इस महानेता को पूरे देश ने नमन किया और आज भी पूरा देश उनको नमन कर रहा है Special Desk, Nautesh TV